नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे shielded metal arc welding के बारे में, जिसे SMAW के नाम से भी जानते हैं। यह एक ऐसी वेल्डिंग प्रोसेस है जो electric arc welding का एक टाइप है और नॉन प्रेशर वेल्डिंग है, जिसमें हम एडिशनल फिलर मेटल का भी प्रयोग करते हैं। और एक ऐसी आर्क वेल्डिंग प्रोसेस जिसके बारे में एक साधारण व्यक्ति, एक लेमैन पर्सन अच्छी तरह से वाकिफ है, इसलिए इस वेल्डिंग को रोड साइड वेल्डिंग प्रोसेस के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम बात करें शुरुआत में जब 1880 के दशक में इस वेल्डिंग की इन्वेंशन हुई, तब बेयर इलेक्ट्रोड्स का प्रयोग किया जाता था। बेयर इलेक्ट्रोड मतलब कि उस पर फ्लक्स की कोटिंग नहीं होती थी, लेकिन धीरे-धीरे डेवलपमेंट होने के बाद बेयर इलेक्ट्रोड को रिप्लेस करके कोटेड इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल किया जाने लगा। कोटेड इलेक्ट्रोड मतलब कि बेयर इलेक्ट्रोड के ऊपर कवरिंग की जाती है और उस कवरिंग को फ्लक्स कहते हैं। तो तकरीबन 1907 में कोटेड इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल किया जाने लगा। तो अब बात करते हैं कि shielded metal arc welding को और किस-किस नाम से जाना जाता है। इस वेल्डिंग के दूसरे नाम हैं stick electrode welding, coated electrode welding, manual metal arc welding. और इस वेल्डिंग को करने के लिए हमें किस-किस इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है। सबसे पहले अगर हम बात करें पावर सोर्स की हमें ज़रूरत होती है और इसमें पावर सोर्स हम एसी और डीसी दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब कि अल्टरनेटिंग करंट और डायरेक्ट करंट पावर सप्लाई का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद इसमें DC welding power source, welding transformer, rectified DC welding power source, मतलब कि अगर हम डीसी वेल्डिंग पावर सोर्स का इस्तेमाल करते हैं, यह एक वर्साटाइल पावर सोर्स है जिसमें हम वैरायटी ऑफ मेटल्स को उनकी डिजायर्ड थिकनेस के अनुसार वेल्ड कर सकते हैं, क्योंकि जो डीसी वेल्डिंग पावर सोर्स है यह एक पोर्टेबल ऑपरेशन को प्रोवाइड करता है और इसमें हम जो कोटेड इलेक्ट्रोड होती हैं उसकी लार्ज वैरायटी को एफिशिएंटली यूज कर सकते हैं। अगर वेल्डिंग ट्रांसफार्मर की बात करें, यह इसकी जो इनिशियल कॉस्ट है वो कम होती है और इसकी ऑपरेशनल और मेंटेनेंस कॉस्ट भी कम होती है और इसमें कोई भी मूविंग पार्ट नहीं होता, जिसके कारण काफ़ी क्वाइट ऑपरेशन ये हमें प्रदान करता है। Rectified DC welding power source की अगर हम बात करें, बिल्कुल डिज़ाइन में सिंपल होता है और rectified DC welding power source में डीसी वेल्डिंग पावर सोर्स और वेल्डिंग ट्रांसफोर्स ट्रांसफॉर्मर, इन दोनों का कंबाइन एडवांटेज होता है। उसके बाद होता है कनेक्टिंग केबल्स या जिसको हम लीड्स बोलते हैं। अगर आप देखें यहाँ पर, ये जो लीड्स हम यूज़ करते हैं, क्योंकि जो लीड होती हैं ये पावर सोर्स के साथ जुड़ी होती हैं और एक लीड हमारी इलेक्ट्रोड होल्डर के साथ कनेक्टेड होती है और जो दूसरी लीड होती है वो हमारी जो अर्थ या फिर ग्राउंड क्लैंप के साथ हमारा जो टेबल या वर्क पीस के साथ जुड़ी होती है। क्योंकि जो वर्किंग केबल हम यूज़ करते हैं वो बेसिकली दो टर्मिनल होते हैं, एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है और एक होता है नेगेटिव टर्मिनल, तो उसके साथ ये जुड़े होते हैं। क्योंकि पॉजिटिव टर्मिनल को हम एनोड कहते हैं और नेगेटिव टर्मिनल को जो पावर सोर्स सोर्स होता है उसके नेगेटिव टर्मिनल को कैथोड कहते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट है केबल कनेक्टर्स। जो केबल कनेक्टर्स अगर आप देखें यहाँ पर लगे होते हैं, इनका इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें ज़्यादा लंबाई की वेल्डिंग केबल की ज़रूरत होती है, क्योंकि इसकी मदद से हम केबल को जोड़ सकते हैं। और जो कनेक्टिंग जो केबल होती हैं, जो हमने अभी बात की थी, वो बेसिकली करंट को कैरी करती हैं वेल्डिंग सर्किट को कंप्लीट करने के लिए, और वो कॉपर या फिर एल्यूमिनियम वायर की बनी होती हैं। और जो वेल्डिंग केबल होती हैं इनका जो वायर का डायमीटर होता है तकरीबन जीरो दशमलव दो एम एम होता है, और उसमें जो नंबर ऑफ वायर होती हैं वो 800 से 2050 मतलब कि 2500 तक हो सकती हैं। वो डिपेंड करेंगी कि हमारी करंट कैरिंग कैपेसिटी कितनी है। और जो एल्यूमिनियम की वायर अगर हम यूज़ करते हैं वो कॉपर केबल्स के मुकाबले लाइट होती हैं, और एल्यूमिनियम जो वायर होती हैं उनका जो वेट होता है कॉपर केबल्स के मुकाबले वन थर्ड होता है। लेकिन एल्यूमिनियम वायर की जो करंट कैरिंग कैपेसिटी है वो कॉपर केबल्स के मुकाबले अगर हम बात करें साठ परसेंट होती है, मतलब कि उससे कम होती है। उसके बाद आता है हमारा जो केबल कनेक्टर्स की हमने बात की है। केबल कनेक्टर जैसे बात की कि ये लेंथ को बढ़ाने के लिए, जो कनेक्टिंग केबल है उसकी लेंथ को बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, और ये हमारा डिजायर्ड करंट को हम कैरी कर पाएँ और हमारा कोई वोल्टेज ड्रॉप ना हो, इसलिए हम यूज़ करते हैं। और कई बार केबल कनेक्टर के अलावा हम सोल्डरिंग या फिर ब्रेजिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वेल्डिंग का भी इस्तेमाल किया जाता है, और ज़्यादातर तो मैकेनिकल कनेक्टर का इस्तेमाल करते हैं, ज़्यादातर मैकेनिकल कनेक्टर ही यूज किए जाते हैं। उसके बाद है ग्राउंड क्लैंप। ग्राउंड क्लैंप अगर हम बात करें, इसका काम होता है कि एक जो टर्मिनल होता है, जो जैसे पॉजिटिव या फिर नेगेटिव टर्मिनल है, वो ग्राउंड क्लैंप के साथ जुड़ा होता है, और एक प्रकार से ये सी क्लैंप होता है जिसका काम होता है कि वर्क टेबल के साथ इसको टाइटली फिट किया जाता है ताकि जब हम वेल्ड करें स्पार्किंग को अवॉइड कर सकें। और एक प्रकार से हैवी सेक्शन होता है और ये ओवर हीटिंग को भी अवॉइड करता है।
उसके बाद है electrode holder. Electrode holder mainly अगर हम बात करें स्पेसिफाई किया जाता है हमारी जो जो करंट कैपेसिटी है उसके आधार पे, क्योंकि इसकी जो करंट कैरिंग जो रेंज होती है इलेक्ट्रोड होल्डर की वो 150 से 500 एम्पियर के बीच में होती है और इलेक्ट्रोड होल्डर का काम होता है इलेक्ट्रोड को होल्ड करना। जो कोटेड इलेक्ट्रोड हम यूज करते हैं उसको होल्ड करने के लिए इलेक्ट्रोड होल्डर का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद आता है इलेक्ट्रोड। बड़ा इंपॉर्टेंट इसका कंपोनेंट और इक्विपमेंट है इस वेल्डिंग का। कोटेड इलेक्ट्रोड हम यूज करते हैं जिसका डायामीटर 2.5 से 6.35 mm के बीच में हो सकता है और कोटेड जो इलेक्ट्रोड यूज करते हैं उसकी लंबाई 300 mm से 450 mm के बीच में हो सकती है। और इम्पोर्टेंट बात यह है कि जब भी हम मेटल्स को वेल्ड करते हैं तो उसी मटेरियल से बनी कोटेड इलेक्ट्रोड का यूज किया जाता है। अगर हम बात करें जो कोटेड इलेक्ट्रोड हैं वो low carbon low carbon steel, low alloy steel, quenched quenched और tempered steel, high alloy steel, corrosion resistance steel, stainless steel, cast iron, malleable iron आदि की बनी होती हैं। और एल्यूमिनियम अलॉय के केस में भी इस वेल्डिंग का लिमिटेड यूज रहता है और निकल और निकल अलॉयज की भी वो बनी होती हैं, लेकिन कॉपर और कॉपर अलॉयज के लिए इसका कम ही इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद आता है चीपिंग हैमर। अगर आप इस डायग्राम को देखें यहाँ पर ये चीपिंग हैमर है जिसका हम इस्तेमाल करते हैं। चीपिंग हैमर का अगर आप देखें इसका एक एंड अगर आप देखें वो बिल्कुल चीजल की तरह होता है, दूसरा एंड पॉइंटेड एंड होता है, जिसका काम होता है जब हमारी वेल्डिंग कंप्लीट हो जाती है तो स्लैग को रिमूव करने के लिए चीपिंग हैमर का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद है वेल्डिंग या फिर फेस शील्ड। इसको हम प्रोटेक्टिव शील्ड भी कह देते हैं, जिसका काम होता है कि जो वेल्डर जब वेल्ड करता है उस दौरान काफ़ी ज़्यादा इंफ्रारेड और अल्ट्रावायलेट रेज वहाँ से निकलती हैं और वेल्डिंग आर्क के द्वारा, तो इन अल्ट्रावायलेट रेज और इंफ्रारेड रेज से बचने के लिए और वेल्डर के लिए प्रोटेक्टिव शील्ड या फेस शील्ड का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद है वायर ब्रश। अगर आप देखें वायर ब्रश ये देख पा रहे हैं जो वुडन का बना होता है, जिसमें अगर आप देखें जो वायर होती हैं वो स्टील वायर इसमें यूज की जाती हैं। इसका काम होता है कि जो काफ़ी ज़्यादा जो स्लैग, जो स्ट्रॉन्ग स्लैग होता है जो आप चीपिंग हैमर से रिमूव नहीं कर सकते, तो उसको हम वायर ब्रश की मदद से रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप देखें लेदर ग्लेव ग्लव्स हैं जो हम हाथों में यूज कर सकते हैं ताकि जब हीट पैदा होती है तो उससे बचा जा सके।
आ, उसके बाद नोज मास्क है, इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। फ्यूम एक्सट्रैक्टर है, जब फ्यूम एक्सट्रैक्टर नहीं होता तो हम नोज मास्क का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये कुछ ऐसे इक्विपमेंट हैं जिसका हम इस्तेमाल करते हैं shielded metal arc welding को करते समय। अब बात करते हैं कि इस वेल्डिंग के द्वारा हम कौन-कौन से ज्वाइंट बना सकते हैं। Butt joint, lap joint, fillet और T joint, corner joint, edge joint, plug joint, straped joint, slotted lap joint. लेकिन ज़्यादातर जो मोस्टली ज्वाइंट बनाए जाते हैं उसमें butt joint, lap joint, fillet और टी ज्वाइंट हैं। तो अब बात करते हैं कि shielded metal arc welding को कैसे किया जाता है, इसकी एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है और इसकी एप्लीकेशन क्या है। तो हम वर्किंग की बात करते हैं। तो सबसे पहले हमारा इसमें काम रहता है कि जब हम वेल्डिंग पावर सोर्स हमारे पास होगा तो यहाँ पर क्या है कि हमें आर्क को जनरेट करना है। इलेक्ट्रोड और वर्क पीस के बीच में आर्क को इनिशिएट किया जाता है। तो सबसे पहले इलेक्ट्रिकल कनेक्शन को कंप्लीट किया जाता है और उसके बाद कोटेड इलेक्ट्रोड को इलेक्ट्रोड होल्डर में पकड़ते हैं और ऐसा करने के बाद वेल्डर वेल्डिंग ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए एक प्रकार से तैयार हो जाता है। और अब इलेक्ट्रोड और वर्क पीस के बीच में आर्क को इनिशिएट करने से पहले ओसीवी, ओसीवी मतलब कि ओपन सर्किट वोल्टेज और वेल्डिंग करंट की सेटिंग करने की आवश्यकता होती है। वेल्डिंग ट्रांसफार्मर में मुख्यतः ओपन सर्किट वोल्टेज के लिए दो सेटिंग होती हैं, एक होती है 80 वोल्ट के लिए और दूसरी होती है 100 वोल्ट के लिए। और जो वेल्डिंग रेक्टिफायर या फिर जो डीसी वेल्डिंग जनरेटर में जो ओसीवी है वो 3 से 6 वोल्ट की रेंज में वेरी कर सकती है। और अगर हम इंपॉर्टेंट पॉइंट ये रहता है कि जो डीसी पावर सोर्स के प्रयोग के समय ओपन सर्किट वोल्टेज की सेटिंग 10 से 20% कम हो सकती है वेल्डिंग ट्रांसफार्मर के प्रयोग के मुकाबले, क्योंकि वेल्डिंग ट्रांसफार्मर के केस में हम एसी का यूज करते हैं सेम करंट रेटिंग में। दूसरी बात की जो ओपन सर्किट वोल्टेज कितनी सिलेक्ट करनी है यह निर्भर करता है वेल्डिंग करने के लिए किस टाइप की इलेक्ट्रोड कोटिंग का प्रयोग किया गया है उस पर। करंट सेटिंग कितनी रखनी है यह इलेक्ट्रोड की कोर वायर के डायमीटर पर डिपेंड करता है। तो जैसे हम बार-बार बात कर रहे हैं कि कोटिंग, कोटेड इलेक्ट्रोड यूज करते हैं, जो कवरिंग है उसको फ्लक्स कहा जाता है। तो बेसिकली हम फ्लक्स क्यों यूज करते हैं इलेक्ट्रोड वायर पर? मेनली जो फ्लक्स का काम होता है कि जब हम वेल्ड करते हैं तो वेल्ड करते समय हमारा जो वेल्ड पूल होता है, मोल्टन मेटल होता है, तो वो डायरेक्टली एटमॉस्फेयर की गैसेस के साथ संपर्क में ना आए। तो उससे क्या है कि अगर वो उसके संपर्क में आ जाएगा तो हमारा जो वेल्ड पूल है उसमें इंप्योरिटीज आ जाएंगी और वेल्ड हमें अच्छी क्वालिटी का नहीं मिलेगा। तो इस बात का हमें ध्यान रखना होता है। उसके बाद अगर हम बात करें, जब हमने ओसीवी और करंट की सेटिंग कर ली है, इसके बाद एक बात हमेशा इसमें याद रखनी है कि आर्क को इनिशिएट करने से पहले आँखों की सुरक्षा के लिए वेल्डर एक हाथ में प्रोटेक्टिव शील्ड का प्रयोग करना ना भूले। तो अब सबसे पहला जो स्टेप रहेगा आर्क को इनिशिएट करना, मतलब कि स्ट्राइकिंग द आर्क. अब आर्क को इनिशिएट करते समय जहाँ पर हमें वेल्डिंग शुरू करनी है वर्क पीस के ऊपर, तो उस पॉइंट के अराउंड स्मॉल स्पेस को आयोनाइज करने की आवश्यकता होती है, विशेषकर तब जब वर्क पीस और इलेक्ट्रोड दोनों कोल्ड होते हैं, ठंडे होते हैं। तो SHIELDED METAL ARC WELDING में आर्क को स्ट्राइक करने के लिए दो मेथड्स का प्रयोग किया जाता है और वो दो मेथड होते हैं टच एंड ड्रा मेथड और दूसरा होता है ड्रैग मेथड। अब इन दोनों मेथड्स का इस्तेमाल किया जाता है आर्क को स्ट्राइक करने के लिए। जो टच एंड ड्रॉ मेथड होता है, इस मेथड में इलेक्ट्रोड को वर्क पीस के ऊपर डिजायर्ड स्पॉट पर टच किया जाता है और टच करते ही बड़ी तेजी से वापस हम इलेक्ट्रोड को उठा लेते हैं। तकरीबन तीन से चार एम एम का गैप मेंटेन करते हैं इलेक्ट्रोड और वर्क पीस के बीच में, और थोड़ी सी अगर देरी हुई तो शॉर्ट सर्किट के समय इलेक्ट्रोड हमारी फ्यूज हो जाएगी, इलेक्ट्रोड बुझ जाएगी और वर्क पीस और इलेक्ट्रोड के बीच आर्क स्ट्राइक करना संभव नहीं होगा। और यह दिक्कत अक्सर जो नए ट्रेनी होते हैं, जो नए वेल्डर होते हैं, उनके साथ आती है। इसलिए एक सेटिस्फैक्ट्री आर्क को इनिशिएट करने के लिए इस प्रोसीजर को दो, तीन या इससे ज़्यादा बार भी दोहराया जा सकता है। और जो दूसरा मेथड है जिसे हम ड्रैग मेथड कहते हैं, इस मेथड में आर्क को इनिशिएट करने के लिए इलेक्ट्रोड को वर्क पीस के अगेंस्ट रिक्वायर्ड स्पॉट पर, अगर हम बात करें, रब किया जाता है, जिससे स्पॉट के अराउंड स्मॉल वॉल्यूम की स्पेस को आयोनाइज करने में मदद मिलती है। और ऐसा करने से कुछ मेटल वेपर्स भी रिलीज होते हैं और इसमें दो या तीन अटेम्प्ट में आर्क अच्छी तरह से इनिशिएट हो जाती है। लेकिन ड्रैग मेथड से आर्क इनिशिएशन वाला स्पॉट गड़बड़ा जाता है और नए ट्रेनी आर्क इनिशिएट करने के लिए इसी मेथड को अपनाते हैं क्योंकि यह एक आसान तरीका है। जबकि टच एंड ड्रा मेथड से हमें क्लीन वेल्ड मिलता है और इस मेथड को अनुभवी जो वेल्डर हैं, जो एक्सपीरियंस्ड पर्सन हैं, वही इसको अडोप्ट करते हैं। और एक बात और, जब हम पावर सोर्स यूज करते हैं, ये बेसिकली कांस्टेंट करंट टाइप का होता है, क्योंकि SHIELDED METAL ARC WELDING में वेल्डिंग करते समय ऑपरेटर को जब वेल्ड करता है तो उस दौरान क्या होगा कि थोड़ी बहुत जो उसका हाथ होता है वो डगमगा जाता है, उसमें मूवमेंट आ जाती है। तो वेल्डिंग करते समय हल्की सी मूवमेंट आ जाने से भी आर्क लेंथ में बदलाव आ जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप इलेक्ट्रोड के मेल्टिंग रेट पर असर पड़ता है और वेल्ड बीड की कंसिस्टेंसी भी अफेक्ट होती है। इसलिए constant current type welding power source ही उपयुक्त रहता है।
जिससे इलेक्ट्रोड के मेल्टिंग रेट की फ्लक्चुएशन की प्रॉब्लम को दूर करने में मदद मिलती है। और एक बार इलेक्ट्रोड और वर्क पीस के बीच में स्टेबल आर्क एस्टेब्लिश होने के बाद यह स्टेडी रहती है जब तक इलेक्ट्रोड कंज्यूम ना हो जाए या फिर वर्क पीस की वेल्डिंग पूर्णतः कंप्लीट ना हो जाए। और इसके अलावा जब आर्क बुझ जाती है, कुछ अन्य कारण हो सकते हैं, जैसे इंटरप्शन हो सकता है मेन सप्लाई में, या फिर लार्ज गैप आ सकता है जिसके कारण हमारा ज़्यादा पोटेंशियल डिफरेंस होगा, या ए जब एयर गैप इलेक्ट्रोड और वर्क के पीस के बीच में ज़्यादा हो जाए तो उस केस में भी ऐसी स्थिति होगी कि हमारी जो आर्क इनिशिएट हुई थी वो बुझ सकती है। तो ऐसी स्थिति में आर्क को फिर से रीस्ट्राइक करना पड़ता है, या तो उसी पॉइंट पे करेंगे जहां पर इंटरप्शन हुआ था, या फिर किसी नए पॉइंट पे हम उसको फिर से रीस्ट्राइक कर सकते हैं। और उस दौरान जब हम रीस्ट्राइक करेंगे हमारे पास क्या होगा, सेमी कंज्यूम्ड हॉट इलेक्ट्रोड होगी। तो मतलब कि सेमी कंज्यूम्ड हॉट इलेक्ट्रोड के द्वारा गर्म वर्क पीस पे फिर से आर्क को रीस्ट्राइक करना आसान रहता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का जो एमिशन होता है इलेक्ट्रोड या वर्क पीस के हाई टेम्परेचर के द्वारा वो फैसिलिटेट किया जाता है। और आर्क की रीस्ट्राइकिंग वेल्ड बीड से दूर और आर्क क्रेटर से तकरीबन 15 से 25 एम एम के बीच की दूरी पर वो की जाती है। अगर आप इस डायग्राम को देखें यहाँ पर, यहाँ से आपको टोटली क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पर ये जो मोल्टन मेटल है और ये आर्क मेंटेन हुई है, तो यहाँ पर जो आर्क क्रेटर है इससे तकरीबन थोड़ा सा डिस्टेंस आगे हम ऐसा फिर से रीस्ट्राइक करते हैं आर्क को। एक बार स्टेबल आर्क जब एस्टेब्लिश हो जाएगी रीस्ट्राइक करने के बाद, तो आर्क को वेल्ड क्रेटर की तरफ मूव किया जाएगा, जहां पर क्रेटर को फील करने के बाद आर्क को मोमेंट बिल्कुल एक तरह से पूरी तरह से हम इलेक्ट्रोड को हिला हिलाकर वहां पर हेल्ड करते हैं ताकि जो क्रेटर है उसको अच्छी तरह से फील किया जाए। आर्क क्रेटर बेसिकली क्या होता है कि मोल्टन मेटल का जो पूल है उसका जो डिप्रेशन होता है वो होता है, उसको अच्छी तरह से फील करना होता है। और क्रेटर को फील करने के बाद हम इंटेंडेड पाथ पर तेजी से वेल्ड करते हैं ताकि हमारा जो वेल्ड है पूरी तरह से कंप्लीट हो जाए। और क्रेटर से कुछ डिस्टेंस आगे इसलिए आर्क को रिस्ट्राइक किया जाता है ताकि वेल्ड मेटल को स्लैग के इंट्रैपमेंट से बचा जा सके। और यह अक्सर देखा गया है कि आर्क रीस्ट्राइकिंग के पॉइंट पर वेल्ड बीड वाइड और पीकी बन जाती है और यह क्रेटर की ओवर वेल्डिंग के कारण होता है। इससे जितना संभव हो उतना बचना चाहिए, क्योंकि ऐसा होने से वेल्डिंग ज्वाइंट में ये जो वेल्ड मेटल होता है, ये जो वेल्डिंग ज्वाइंट है, इसमें स्लैग इंट्रैपमेंट, पोरोसिटी और क्रैक्स नामक वेल्डिंग डिफेक्ट आ जाते हैं। और इसके बाद हमें यह भी पता होना चाहिए कि बढ़िया वेल्ड प्राप्त करने के लिए पेरेंट मेटल या जो बेस मेटल है और जो मटेरियल हमारा डिपॉजिट होगा इलेक्ट्रोड से, उनके बीच में प्रॉपर फ्यूजन होना अति आवश्यक है। इसलिए बेस मेटल या पेरेंट मेटल का जो सरफेस है वो उसको थोरोली मेल्टेड होना जरूरी है ताकि सफिशिएंट डेप्थ का आर्क क्रेटर बन सके, अदरवाइज सेलो क्रेटर बनेगा। और सेलो क्रेटर के केस में इलेक्ट्रोड से मेटल ड्रॉपलेट पेरेंट मेटल में अच्छी तरह से फ्यूज नहीं होंगी और ये मेटल की जो ड्रॉपलेट हैं बिना फ्यूजन के वर्क पीस के सरफेस पर डिपॉजिट हो जाती हैं और कह सकते हैं सरफेस के ऊपर बैठ जाती हैं। इसलिए गुड वेल्ड को प्राप्त करने के लिए जो डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन है वो एक दशमलव पाँच से दो दशमलव जीरो एम एम से कम नहीं होनी चाहिए। तो इसलिए हमारी जो डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन होती है वो दो चीज़ों पे डिपेंड करती है, जो हीट इनपुट होगा वर्क पीस में पर यूनिट टाइम और हमारे वेल्डिंग करंट पर वो डिपेंड करेंगी। वेल्डिंग करंट अगर थिन कोटेड इलेक्ट्रोड है तो उस केस में कम रखते हैं, अगर हैवी कोटेड इलेक्ट्रोड है तो उस केस में वेल्डिंग करंट को ज़्यादा रखा जाता है। उसके बाद जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर जो आर्क हमारी इनिशिएट हुई थी तो यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो 6000 डिग्री से 7000 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहता है और जो इलेक्ट्रोड की जो कोर वायर है और जो कोटिंग होती है वो दोनों मेल्ट करती हैं और जो कोटिंग मेल्ट करती है, जैसे हमने बात की कि वो एक प्रकार से फ्लक्स होता है, जब वो फ्लक्स मेल्ट करता है बेसिकली वो एक प्रकार से प्रिवेंट करता है कि जो एटमॉस्फेरिक जो गैसेज होती हैं वो हमारे मोल्टन पूल के साथ ना आ जाएं। दूसरा, जब हमारा ये मोल्टन पूल ठंडा हो जाता है तो ये जो फ्लक्स की कवरिंग है वो स्लैग में बदल जाती है और स्लैग प्रोवाइड फिर से हमारा जो स्लैग का काम ये रहता है कि वेल्ड मेटल हमारा अच्छी तरह से वो उसका सॉलिडिफिकेशन हो जाए, इसमें भी वो मदद करता है। साथ में ये जो फ्लक्स होता है जिसकी हम कवरिंग करते हैं ये हमारी प्रोसेस एफिशिएंसी को भी इम्प्रूव करता है, क्योंकि इसके इस्तेमाल से हमारा जो स्पेटर है वो बहुत कम बनते हैं, बर्निंग लॉसेस भी हमारे कम होते हैं और बाद में स्लैग को हम चीपिंग हैमर की मदद से इसको रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें जब हमें मल्टी रन वेल्ड करना होता है तो उस केस में हमारा जो फर्स्ट रन होगा, जब पहला वेल्ड पास हम करेंगे तो उसमें हम जो इलेक्ट्रोड यूज़ करते हैं वो दो से तीन दशमलव एक पाँच एम एम डायामीटर की यूज़ करते हैं। और जब हम ओवरहेड या फिर वर्टिकल वेल्डिंग करते हैं उस केस में हमारा जो इलेक्ट्रोड है उसका मैक्सिमम डायामीटर चार एम एम तक हो सकता है, लेकिन डाउन हैंड वेल्डिंग पोजीशन में हम काफ़ी तेज़ी से हमारी वेल्ड हो, इसके लिए हम जो इलेक्ट्रोड यूज़ करते हैं वो पाँच एम एम डायामीटर की हो सकती है। और जब हमें हाई प्रोडक्शन रेट हमें बनाना है, ज़्यादा वेल्डिंग करनी है, प्रोडक्शन ज़्यादा दिखानी है, तो उस केस में हमारा जो इलेक्ट्रोड का डायमीटर है वो छः दशमलव तीन एम एम तक हो सकता है। अगर हम छः दशमलव तीन एम एम का इलेक्ट्रोड ना यूज़ करें डायमीटर का, तो उस केस में हमारा जो वेल्ड पूल, पूल है वो ज़्यादा बड़ा बनेगा, पूरी तरह से मैनेज नहीं होगा और जो वेल्ड होगा वो पुअर क्वालिटी का होगा। और shielded metal arc welding से हम सभी पोजीशन में वेल्ड कर सकते हैं। डाउन हेड जिसे हम फ्लैट वेल्डिंग कर, कहते हैं वो कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल वेल्डिंग कर सकते हैं, वर्टिकल वेल्डिंग कर सकते हैं, ओवरहेड वेल्डिंग कर सकते हैं। और इसमें जो वेल्ड बीड हमारा बनता है वो इलेक्ट्रोड के डायमीटर का तकरीबन एक दशमलव पाँच से दो दशमलव पाँच गुना बड़ा होता है, मतलब कि 1.5 टू 2.5 times the diameter of electrode. तो ये इस प्रकार से shielded metal arc welding होती है। अगर हम बात करें एडवांटेज की, एक सिंपलेस्ट फॉर्म होती है सभी आर्क वेल्डिंग प्रोसेसेस में। इसके इक्विपमेंट की कॉस्ट कम रहती है, एक पोर्टेबिलिटी है, पोर्टे <clears throat> मतलब कि इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाना आसान है, सभी वेल्डिंग पोजीशन के लिए उपयुक्त रहती है, अडेप्टेबल है कन्फाइंड स्पेसिस में, रिमोट लोकेशन में, क्योंकि इसको आसानी से लेके जा सकते हैं। बिग रेंज ऑफ मेटल और अलॉयज को वेल्ड करना इसमें संभव होता है। अगर हम डिसएडवांटेज की बात करते हैं, G M A W gas metal arc welding और submerged arc welding के कंपैरिजन में इसकी जो स्पीड है वो कम है, स्लो वेल्डिंग है उनके मुकाबले। अक्सर क्लीनिंग प्रॉब्लम रहती है क्योंकि स्लैग बनता है जिसको इलेक्ट्रोड कवरिंग के कारण, और उसे हमें रिमूव करना पड़ता है। हाई मेटल वेस्टेज होती है, करंट लिमिट्स लोअर होती हैं कॉन्टिन्यूस या फिर ऑटोमेटिक जो प्रोसेसेस होती हैं उनके मुकाबले। इस प्रोसेस को मैकेनाइजेशन या ऑटोमेटेड करना डिफिकल्ट है, एक प्रकार से मैनुअल वेल्डिंग हम इसे कह सकते हैं, और इसमें मेटल ट्रांसफर भी हमारा क्लियर नहीं होता। उसके बाद आता है कि एप्लीकेशन इसका कहाँ पर यूज होता है। सबमर्ज्ड जो shielded metal arc welding है, इसको आज की डेट में अगर हम बात करें तो ज़्यादातर फैब्रिकेशन और मेंटेनेंस वर्क में इसका यूज किया जाता है। और इसकी जो एप्लीकेशन है शिप बिल्डिंग में, बिल्डिंग और ब्रिज कंस्ट्रक्शन में, ऑटोमोटिव और एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री में, प्रेशर वेसल की वेल्डिंग के दौरान, कुछ स्ट्रक्चर की वेल्डिंग के दौरान इसे हम यूज कर सकते हैं। तो जो shielded metal arc welding है ये एक स्लोली प्रोसेस है जिसके कारण इसको आज की डेट में रिप्लेस कर दिया गया है। तो दोस्तों, अगर हम आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया shielded metal arc welding. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।